अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम सीखते हैं कि किस तरह हमने डोमेन को कनेक्ट करना है, किस तरह पिक्सल इंस्टॉल करना है, किस तरह उसको आ, अपने स्टोर के साथ कनेक्ट करना है, ये सारी चीज़ें हम आज सीखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये समझ लेते हैं कि पिक्सल है क्या। पिक्सल एक कोड है जो हम अपनी वेबसाइट्स के बैकएंड पर इंस्टॉल करते हैं हेडर सेक्शन के अंदर, और फिर उसका फ़ायदा ये होता है कि वो हमारे स्टोर के ऊपर आने वाली सारी की सारी ट्रैफिक को ट्रैक करता है। तो अब ये इंस्टॉल कैसे करना है, किस तरह हमने कोड को इंस्टॉल करना है, इसका स्टेप बाय स्टेप हम सीखेंगे। तो आप फर्स्ट ऑफ ऑल अपने business मैनेजर आएंगे। Business मैनेजर पर आने के बाद डेटा सोर्स पे आएंगे। डेटा सोर्स पे आने के बाद पिक्सल पर आएंगे। अच्छा, ये पिक्सल पहले यहाँ से क्रिएट किया जाता था, अब यहाँ से ये ख़त्म हो गया और ये डेटा सेट्स के अंदर ये इसकी सेटिंग आ गई है। तो यहाँ पर आने के बाद आप फर्स्ट ऑफ ऑल एड पर क्लिक करेंगे। एड पर क्लिक करने के बाद आप इधर अपने पिक्सल का नाम, आ, उसका नाम आप लिखेंगे। मैं एक डमी सा बना लेता हूँ और क्रिएट पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने क्रिएट पर क्लिक किया, अब ये मेरे पास पिक्सल क्रिएट हो गया। ठीक है, क्रिएट होने के बाद आपने ये करना है, आपने ऐड पीपल पर क्लिक करना है। ऐड पीपल पर क्लिक करना है। अब इस आ, जो ये वाला business मैनेजर है, इसके अंदर जो बंदा भी आपके पास अटैच है, जिसको आप एक्सेस देना चाहते हैं, आप वो भी कर सकते हैं और असाइन कर दें। असाइन करने के बाद आप ऐड एसेट्स पर आ जाएंगे। ऐड एसेट्स का मतलब ये है कि ये पिक्सल की एक्सेस आप किस एड अकाउंट को देना चाहते हैं। देखिए, हमारे पास बहुत सारे मल्टीपल एड्स अकाउंट्स होते हैं। जब तक आप इसकी एक्सेस अपने एड अकाउंट्स को नहीं देंगे तो ये वाला पिक्सल आपके एड अकाउंट के अंदर शो नहीं होगा। बहुत सारे दोस्त हैं, जब वो एड रन कर रहे होते हैं तो एड रन कर रहे होते हैं तो जब वो अपना एड क्रिएट करते हैं, उसके सेंटर में जाते हैं, वहाँ पर पिक्सल शो नहीं हो रहा होता कि किस पिक्सल के ऊपर हमने एड रन करना है। हम जब सेल्स की कंपेन चला रहे होते हैं, ऑब्जेक्टिव अपना सेल्स सेलेक्ट करते हैं, तो उसमें ज़ाहिर है हमें फिर पिक्सल चाहिए होता है। तो पिक्सल सिलेक्शन की स्टेज पर आकर वो फंस जाते हैं और उन्हें समझ नहीं आती कि अब यहाँ पर हम पिक्सल को कैसे लेकर आएँ। तो वो मिस्टेक यही कर रहे होते हैं कि उन्होंने अपना ये जो एसेट्स है ना, अपने पिक्सल को एसेट नहीं असाइन किया होता। तो आपने ऐड एसेट्स पर क्लिक करके, ये मेरे पास मल्टीपल एड अकाउंट्स हैं, इनमें से जिसको भी आप एक्सेस देना चाहें आपने वो सिलेक्ट कर लेना है और ऐड पर क्लिक कर लेना है। ठीक है, अब ये मैंने एक एड अकाउंट्स को इसकी एक्सेस दे दी। अब उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट ये होगा आपने चले जाना है अपने shopify स्टोर के ऊपर। जब आप shopify स्टोर पर चले जाएंगे तो आपने सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपने चले जाना है एप्स एंड सेल्स चैनल के ऊपर।
Apps and sales channel के बाद आप जाएंगे shopify ऐप स्टोर्स के ऊपर। अब shopify स्टोर्स ऐप स्टोर्स पर जाकर आपने यहाँ से एक एप्लीकेशन है फेसबुक एंड इंस्टाग्राम की, वो अपने shopify स्टोर के अंदर आपने इंस्टॉल करनी है। ये एप्लीकेशंस आप जब तक इंस्टॉल नहीं करेंगे तो आप फेसबुक को अपने उसके साथ कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, पिक्सल को कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये एक एप्लीकेशन है फेसबुक एंड इंस्टाग्राम, ये आप देख सकते हैं, इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। अब ये मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है तो इधर ओपन ऐप लिखा हुआ आता है, ठीक है। अ, अच्छा, shopify ऐप का बताता जाऊं, ये एक प्ले स्टोर की तरह है, जिस तरह आपके मोबाइल में एक प्ले स्टोर होता है और जहां से आप अपने मोबाइल की सारी ऐप, अ, इंस्टॉल करते हैं, इस तरह shopify का भी ये एक ऐप स्टोर होता है जहां से हम अपने shopify स्टोर के लिए जितनी भी ज़रूरत की ऐप्स हैं वो इजीली इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है। कुछ फ्री मिल जाती हैं, कुछ पेड होती हैं। तो ये आपने यहाँ से इसको ओपन ऐप पर क्लिक करना है। मेरे पास ओपन ऐप है, आपके पास इंस्टॉल होगी तो आपने इंस्टॉल पर क्लिक करना है, ठीक है। अब मैंने इंस्टॉल कर ली, उसके बाद ओपन कर ली। अब जब ये ओपन हो जाएगी मेरे पास, ओपन होने के बाद आपके पास यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है गेट स्टार्टेड, ठीक है। तो एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताता जाऊं, आपने फर्स्ट ऑफ ऑल अपना जो business मैनेजर है वो इस क्रोम के अंदर आपने लॉगिन कर लेना है। फेसबुक अकाउंट कर लेंगे तो फिर बस वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, वो फिर सारी की सारी जो है ना खुद बहुत ही, अ, डिडक्ट कर लेता होता है। तो आपने अपना, अ, फेसबुक एड, फेसबुक अकाउंट आपने इस क्रोम के अंदर लॉगिन ज़रूर करना है, तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए, ईजी हो जाएगा कनेक्शन करना और इसका कोई फ़ायदा भी नहीं है, वैसे भी हो जाता है। आप कनेक्ट अकाउंट पर क्लिक करेंगे, गेट स्टार्टेड पर क्लिक किया, उसके बाद कनेक्ट अकाउंट पर क्लिक किया। अब यहाँ पर हमें अकाउंट्स का कह रहा है तो हम कंफर्म पर क्लिक करेंगे, अलाउ पर क्लिक करेंगे, तो ये वाला, अ, अकाउंट्स इसके साथ सिंक्रोनाइज हो जाएगा। अब इसके अंदर जो भी, अ, business अकाउंट है वो आ जाएगा। हमने इसको कनेक्ट करना है, फिर उसके बाद ये हमें कहेगा कि पिक्सल, और बल्कि उससे पहले ये मैक्सिमम पर आपने ऑप्शन रखनी है, ये तीन ऑप्शन होती हैं, आपने मैक्सिमम पर रखनी है और इसको सेव करना है। फिर उसके बाद ये पिक्सल हम कौन सा कनेक्ट करना चाहते हैं, मैं ये वाला कनेक्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। Terms and condition I agree कर लिया और सबमिट फॉर रिव्यू कर लिया। जैसे ही मैं सबमिट फॉर रिव्यू करूँगा तो ये मेरा पिक्सल इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा विद इन अ फ्यू मिनट्स के अंदर अंदर, ठीक है। अब जब ये, अ, कनेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर ये थोड़ा सा टाइम लेगा, ठीक है, आपने वेट करना है, अ, तीन चार मिनट पाँच मिनट आपने वेट करना है और उसके बाद फिर हमने इसको वेरीफाई करना है कि ये सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है या नहीं हुआ, सही है। अब वो किस तरह करेंगे मैं आपको वो बता देता हूँ। हम उसके बाद, अ, यहाँ पर आएंगे और ये वाला पिक्सल हमने कनेक्ट किया था इसके साथ।
आपने ओपन इन इवेंट्स मैनेजर करना है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से setup Meta Pixel, check for partner, और यहाँ से हमने shopify सेलेक्ट कर लिया और इसको आपने कंटिन्यू करना है। यहाँ पर आपने अपनी वेबसाइट डालनी है, जो भी आपकी वेबसाइट होगी जो आपने इसके साथ कनेक्ट की होगी, और सेंड ट्रैफिक पर आपने क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप सेंड ट्रैफिक पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप अपने मेन पेज पर चले जाएं, कॉन्टैक्ट अस के पेज पर चले जाएं, कैटलॉग पर चले जाएं, और यहाँ पर ये बता देगा कि अगर ये सक्सेसफुली प्रॉपरली कनेक्ट हो गया हो तो यहाँ पर एक्टिव लिखा हुआ आ गया, आ जाएगा, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पर ग्रीन सिग्नल उसने दे दिया कि ये पिक्सल सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है और ये अब एक्टिव है। आप इसको नेक्स्ट करेंगे और उसके बाद आप इसको फिनिश कर देंगे। अब इसको वेरीफाई भी करना है, test events in events manager, वो भी हम आप करते हैं। वो कैसे करेंगे, आप टेस्ट इवेंट्स पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपने यहाँ पर अपनी वेबसाइट डालनी है, जो भी आपकी वेबसाइट है। मैंने अब चेक करना है कि ये प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है या नहीं कर रहा। अब ये मैं मेन पेज पर आ गया, उसके बाद कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक किया। आपने यहाँ पर आकर देखना है कि ये वर्किंग कर रहा है पेज। ये देखें अब ये पेज व्यू हुआ है। और इसके बाद अगर मैं कोई प्रोडक्ट ऐड टू कार्ट करता हूँ तो ये उसका भी बता देगा। मैंने ये, अ, इनिशिएट चेकआउट किया तो ये देखें यहाँ पर ये, ये सारे के सारे, अ, इवेंट्स इसने ट्रैक कर लिए। तो इट्स मीन्स कि हमारा पिक्सल प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है। अब इसके बाद नेक्स्ट एक, अ, चीज़ है जो हमने, अ, डिस्कस करनी है, वो ये है कि आपने आ जाना है अपने अकाउंट्स के अंदर और यहाँ पर आपने, अ, business मैनेजर में आकर यहाँ पर आपने अपनी डोमेन को वेरीफाई करवाना है। वैसे अब इसकी ज़रूरत नहीं है, अगर आप करवाना चाहें तो उसका क्या तरीका होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। आप इस तरह करेंगे, आप फर्स्ट ऑफ ऑल ऐड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्रिएट न्यू डोमेन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपने अपनी प्रॉपरली डोमेन डालनी है, जो भी आपकी डोमेन है, और आपने इसको ऐड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने ये आ जाएगा। अब इसको हमने क्या से मेथड से करना है, add meta tag to your H T M L, source code, ठीक है। आपने इसके ऊपर आपने क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये कोड आपके पास कॉपी हो जाएगा। अब उसके बाद आपने चले जाना है अपने, अ, shopify स्टोर के अंदर और यहाँ पर आपने ऑनलाइन स्टोर में आ जाना है। उसके बाद आपने ये तीन डॉट पर क्लिक करना है, एडिट कोड पर क्लिक करना है और थीम लिक्विड पर क्लिक करना है। थीम लिक्विड पर क्लिक करने के बाद ये जो आपके पास हेड सेक्शन होता है इसके नीचे आपने ये वाला कोड पेस्ट कर देना है और फिर आपने इसको सेव कर देना है। जैसे ही आप इसको सेव करेंगे फिर आपने थोड़ी देर सब्र करना है, पाँच दस मिनट बीस मिनट, और उसके बाद आपने यहाँ पर आकर इसको वेरीफाई करवा देना है और ये फिर प्रॉपरली वर्किंग स्टार्ट कर लेंगे। अब वैसे तो बाज़ दफ़ा ये उसी टाइम वेरीफाई भी हो जाता है, टाइम नहीं लेता, लेकिन ये है कि बाज़ दफ़ा ये आपके सेवेंटी टू आवर्स ले भी सकता है और उसके बाद ये प्रॉपरली कोड डिडक्ट हो और फिर ये वर्किंग करने लग जाए और ये वेरीफाई हो जाए। ठीक है, जब आपने ये कोड इंस्टॉल कर लिया और इसका प्रॉपर मेथड यहाँ पर भी बताया हुआ है, ठीक है, आप ये कोड कॉपी करें और इसको आपने पेस्ट करना है अपने हेडर सेक्शन के नीचे। ठीक है, अब मैं वेरीफाई पर क्लिक करता हूँ, अगर इसने डिडक्ट कर लिया तो ये अभी वेरीफाई कर लेगा। अब ये देखें, अभी ये कह रहे हैं domain verification failed, unable to verify the domain. तो अभी ये जो है ना वर्किंग सही नहीं कर रहा, तो आई होप कि ये 24 आवर्स या 72 आवर्स के बाद मैं जब दोबारा यहाँ पर आऊँगा, ये वेरीफाई पर क्लिक करूँगा तो ये प्रॉपरली वर्किंग करने लग जाएगा। तो बाज़ दफ़ा मैंने आपको बताया है कि ये टाइम लेता है, ये उसी टाइम नहीं भी डोमेन वेरीफाई होती और थोड़े टाइम के बाद ये हो जाती है डोमेन वेरीफाई। अभी नहीं हो रही, ये सेवेंटी फोर टू आवर का इसको टाइम देना पड़ेगा, ठीक है, और आई होप कि फिर हो जाएगी। तो ये थी आज की क्लास जिसके अंदर हमने सीखा पिक्सल कैसे कनेक्ट करना है, उसकी इवेंट्स को टेस्ट कैसे करना है और उसके अलावा डोमेन को कैसे कनेक्ट करना है। तो आई होप कि आप लोगों को इस चीज़ की समझ आई होगी। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thank you जी।